जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए Simple interest का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न, पहला प्रश्न क्या रहा है, एक व्यक्ति ने बैंक से आठ हजार रुपये इस शर्त पर उधार लिया कि पहले पांच वर्ष के लिए छह परसेंट, अगले तीन वर्षों के लिए आठ परसेंट, इसके बाद चार वर्षों के लिए दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज लगेगा। यदि वह बारह वर्ष के अंत में उधार लौटाए तो उसका ब्याज कितना ब्याज देना पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों, सिंपल सा प्रश्न है, लंबा क्वेश्चन देख करके डरिएगा नहीं दोस्तों, एग्जाम में भी आपको नहीं छोड़ना है। तो देखिए आठ हजार रुपया है और पांच वर्ष के लिए छह परसेंट, तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट और चार वर्ष के लिए दस परसेंट, ठीक है, कुल बारह वर्ष के अंत में उधार लौटाएगा तो कितना ब्याज देना पड़ेगा, ठीक है, कितना ब्याज देना पड़ेगा, ये ब्याज देना पड़ेगा यानी Simple interest का क्वेश्चन है दोस्तों। तो ब्याज बराबर क्या होता है, ब्याज बराबर मूलधन, इसको ब्रैकेट में कीजिए, ये जो बार बार जो देना पड़ता है इंटरेस्ट उसके लिए आर गुने टी, आर percentage में दोस्तों, percentage मैं नहीं लिख रहा हूं, चलिए फिर है आर गुने टी प्लस आर गुने टी, ये तीन बार मैं इसलिए लिखा क्योंकि तीन बार इंटरेस्ट लग रहा है दोस्तों, ठीक है, बटा में सौ। आर बराबर हमारा जो है आर परसेंट है, ये यहाँ जो है सारा का सारा परसेंट में दोस्तों, चलिए परसेंट कर देते हैं। ये जो है आर परसेंट रेट यानी दर हो गया और टी से टाइम हो गया दोस्तों, ठीक है, समय। अब देखिए हमारा मूलधन कितना है तो आठ हजार रुपया है, आठ हजार रुपया आप यहां लिख दीजिए, ब्रैकेट बंद कीजिए, बोला पहले पांच वर्ष के लिए छह परसेंट, तो छह गुने पांच कीजिए, जोड़ का चिन्ह दीजिए, फिर है दूसरा आर गुने टी, तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट, तो आठ गुने तीन, फिर जोड़ का चिन्ह दीजिए, फिर बोला चार वर्ष के लिए दस परसेंट, तो दस गुने चार कर दीजिए और बटा में सौ कर दीजिए। अब ज्यादा लंबा कीजिए नहीं दोस्तों, यही हम जोड़ देते हैं गुना करके, तो छह पचे तीस आता है। अगर इसको करते हैं दोनों को ये तीस आ जा रहा है। चलिए थोड़ा एक मिनट दोस्तों, थोड़ा सा जगह नहीं बनेगा तो इसको हम अलग कर देते हैं। तो क्या करेंगे, ये छह पचे तीस आ जाएगा, चलिए लिखते हैं यहाँ पे, प्लस आठ तिया चौबीस आ जाएगा और फिर जो है दस चौके चालीस आ जाएगा। हम इसको यहीं जोड़ दिए दोस्तों, तो हमारा कितना आ गया आठ हजार गुने तीस और चालीस, सत्तर, सत्तर और चौबीस आ गया चौरानवे, बटा में एक सौ लिखिए आप।
अब क्या है, ये दो जीरो और ये दो जीरो जीरो कट गया। अब आप जो है 80 को चौरानवे से गुना कर दीजिए और 80 को चौरानवे से जब गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा पचहत्तर सौ बीस आ जाएगा दोस्तों। तो हमारा ब्याज कितना देना पड़ेगा दोस्तों, तो पचहत्तर सौ बीस रुपया, यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो ए नंबर हुआ दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। मुझे उम्मीद है अब इस तरह का प्रश्न अगर आपका आएगा तो आप नहीं छोड़िएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों दूसरे प्रश्न को देखिए और इसको वीडियो पॉज करके इसको बनाने का कोशिश कीजिए। देखिए दोस्तों, देखिए आपसे जरूर बन जाएगा और 10 सेकंड से ज्यादा नहीं लगना चाहिए दोस्तों आपका बनने में। चलिए दूसरा प्रश्न बोल रहा है आपका, किसी धनराशि पर पहले दो वर्ष के लिए चार परसेंट, अगले चार वर्षों के लिए छह परसेंट और इससे अधिक समय के लिए आठ परसेंट वार्षिक दर से ब्याज जोड़ा जाएगा। यदि नौ वर्षों में कुल साधारण ब्याज ग्यारह सौ बीस हो रुपया हो तो वह धनराशि ज्ञात कीजिए। अब हमें धनराशि आपको ज्ञात करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए तो कुछ भी नहीं दोस्तों, सिंपल सा है। देखिए ध्यान दीजिएगा, दो वर्ष के लिए चार परसेंट, चार वर्ष के लिए छह परसेंट और इससे अधिक समय के लिए आठ परसेंट। अब यहाँ टाइम नहीं दिया है और कुल बोल रहा है समय जो है नौ वर्ष, ठीक है। यदि नौ वर्ष में कुल साधारण ब्याज कितना दे रहा है, ग्यारह सौ बीस रुपया दे रहा है। तो साधारण ब्याज बराबर, अभी बताए ब्याज बराबर, चलिए फिर से एक बार आप मैं लिख देता हूं दोस्तों, ब्याज बराबर मूलधन गुने आर परसेंट गुने टी, फिर प्लस का चिन्ह दीजिए, फिर लिखिए आर परसेंट गुने टी, फिर प्लस जोड़ का चिन्ह दीजिए आर परसेंट गुने टी, बटा में इसको ब्रैकेट बंद कीजिए और हंड्रेड कर दीजिए। अब देखिए आपको पूछ रहा हुआ धनराशि क्या है, तो धनराशि हमको मालूम नहीं है, यानी मूलधन हमको मालूम नहीं है, और मूलधन मालूम नहीं है तो इसको एक्स लिख दीजिए। और देखिए दो वर्ष के लिए चार परसेंट, तो चार गुने दो, फिर जोड़ का चिन्ह दीजिए, फिर बोला चार परसेंट चार वर्षों के लिए छह परसेंट, तो छह गुने चार। अब बोल रहा है आठ परसेंट, इससे अधिक समय के लिए आठ परसेंट। अब आठ परसेंट बोल रहा है दोस्तों, तो क्या करेंगे, यहाँ कुल कितना है, नौ वर्ष, नौ वर्ष के लिए बोल रहा है इससे अधिक समय के लिए आठ परसेंट, तो यहाँ लगा दो वर्ष और यहाँ लगा चार वर्ष, तो चार दो छह वर्ष हुआ। और यहाँ बोल रहा है नौ वर्ष, तो नौ वर्ष में छह वर्ष घटा दीजिए, यानी तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट लगा है। कितना लगा है, तो तीन वर्ष के लिए आठ परसेंट, तो आठ गुने तीन कर दीजिए और बटा में हंड्रेड कर दीजिए। अब क्या है, और साधारण ब्याज कितना लग रहा है, तो ग्यारह सौ बीस रुपया, ग्यारह सौ बीस रुपया हाँ आप लिख दीजिए। अब क्या कीजिए दोस्तों, ग्यारह सौ बीस यहाँ लिखिए और एक इसको गुना कर दीजिए, चार दूनी आठ प्लस छह चौक चौबीस, यही कर दे रहे शॉर्ट में दोस्तों, और प्लस ये हमारा आठ दिया चौबीस आ जाएगा, तो चौबीस चौबीस अड़तालीस, अड़तालीस और आठ छप्पन आ जाएगा दोस्तों। कितना आएगा, छप्पन आ जाएगा, बटा में ये हंड्रेड कर दीजिए, सौ लिख दीजिए। अब काटिए दोस्तों, देखिए कटता है तो आठ सत्ते, सॉरी एक मिनट, आठ सत्ते छप्पन ये कट जाएगा दोस्तों। अब आठ से देखिए ये भी कट जाएगा, आठ एकम आठ तीन बचा, आठ चौके बत्तीस जीरो ये बचा। अब सात से काट दे, सात दूनी चौदह ये जीरो, ठीक है, तो बीस आया। अब जो है क्या बचा दोस्तों, तो कुछ भी नहीं, यहाँ एक्स बचा है, यहाँ बटा में सौ और यहाँ बीस। अब ये तिरछा गुना हो जाता है, क्या होता है, तिरछा गुना होता है। इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है, क्या है, एक है, तो x बराबर, x बराबर ये सौ को बीस से गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दो हजार आ जाएगा दोस्तों। कितना आया, तो दो हजार रुपया आया। तो यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो दो हजार रुपया दोस्तों। तो देखिए ये कितने नंबर पे है, तो बी नंबर में है। चलिए मुझे उम्मीद है दोस्तों मैंने जो समझाने का कोशिश की आप लोग को समझ में आ गई होगी। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, प्लीज आप लोग शेयर कीजिए दोस्तों। चलिए थैंक यू, कल मिलते हैं।